Hello and welcome everybody. फिर से अपन स्टार्ट करते हैं हिस्ट्री की सीरीज़ जो अपन आरओ और एआरओ के एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। अभी अपन बात कर रहे हैं Indian National Movement की। पिछले वीडियोस में अपन ने एक चीज़ देख ली थी कि यूरोपियंस इंडिया में आ चुके हैं, उनके बीच में लड़ाई हुई। अपन ने एक ऑर्डर देखा था, एक सेंटेंस बनाया था, pigs dig delicious fruit, pigs dig every delicious fruit. ये अपन ने एक सेंटेंस बनाया था जिसकी मदद से अपन ने देखा था कि फर्स्ट जो आते हैं पोर्चुगीज आते हैं और जो लास्ट आते हैं फ्रेंच आते हैं। फिर अपन ने देखा यूरोपियंस में से इंग्लिश एक पावर बचा था, कौन आ, वो लगातार जीतते गए। सबसे पहले बंगाल जीते, फिर मराठास के साथ जीते, मैसूर के साथ जीते। उसके बाद पिछले वीडियोस में अपन ने बात की थी कैसे ब्रिटिश के सिविल सर्विसेज, पुलिस, जुडिशरी उनके स्ट्रॉन्ग पिलर्स बनते गए जो ब्रिटिश के एडमिनिस्ट्रेशन इंडिया में बनाने के लिए हेल्पफुल होते गए। अब इस वीडियो में अपन बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवॉल्ट जो 1858 के रिवॉल्ट की बात करेंगे, और इस वीडियो में अपन 1905 यानी कि बंगाल के विभाजन तक की अपन बात पहुंच जाएंगे इसी वीडियो में। एक बहुत ही लंबा कोर्स अपन इस वीडियो में ख़त्म कर लेंगे, तो please stay tuned and watch till the end. Now यदि अपन बात करें तो सबसे पहले 1858 का रिवॉल्ट जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवॉल्ट है। इसलिए इंपॉर्टेंट रिवॉल्ट है क्योंकि दो धारणा बनी हुई है लोगों के मन में। एक धारणा बोलती है कि ये एकमात्र सिपॉय म्यूटिनी थी। सिपॉय म्यूटिनी यानी कि ये कोई भी बड़ा युद्ध नहीं था, ब्रिटिशर्स को बाहर फेंकने का कोई भी इरादा नहीं था। ये सिर्फ और सिर्फ जो आर्मी पीपल थे, जो यूनिफॉर्म के लोग थे, वो ब्रिटिश की पॉलिसी से त्रस्त आ गए थे और इसी वजह से उन्होंने रिबेल कर दिया। इस रिबेल में उन्हें कुछ सिविलियन ज्वाइन कर दिए एंड इसीलिए ये एक ऑल ओवर इंडिया का स्केल ले लिया। बट कुछ जिसमें अपने फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर नेहरू जी हैं, उनका भी कहना है कि ये कोई मात्र सिपाही म्यूटिनी नहीं थी, लेकिन ये कोई फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी नहीं था, जैसे कि कुछ हिंदू नेशनलिस्ट जैसे कि सावरकर जी कहते हैं ये फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस। क्या ये वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था? तो इसमें नेहरू जी का कहना है कि जो भी धारणा से सारे सोल्जर्स लड़े वो बहुत ही पिछड़ी हुई थी, इस वजह से ये फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस नहीं थी। जल्दी से अपन समझते हैं रिवॉल्ट क्या था, क्यों कारणों से हुआ, उसके बाद अपन तुरंत MCQs में मूव कर देंगे। जैसे ही ब्रिटिशर्स आए, अपन ने देखा है जैसे कि फॉर एग्जांपल 1764 में बैटल ऑफ बक्सर हारे इंडियंस, इसके बाद ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद हुई and by the time of 1770 इतना ज़्यादा टैक्स वसूल करने लग गए कि यहाँ पर सीवियर फेमाइन हो गई। सिमिलरली यदि आप देखोगे जितने भी जब राजा का सत्ता पलटती है तो जितने भी उसके आ, आ, उसके कोर्ट में जितने भी लोग डिपेंडेंट रहते हैं, चाहे वो आ, उनके हैंडीक्राफ्ट मेकर हो या उनके कोर्ट के जितने भी आदमी, सारे के सारे लोग अनएम्प्लॉयड हो गए। तो ये सारे के सारे लोग किससे हैं? ईस्ट इंडिया कंपनी से खफा हैं। पॉलिटिकल कॉसेस में अपन देखेंगे।
जैसे कि 1856 में अवध का अनेक्स कर लिया कंपनी ने, तो अवध को अनेक्स किया तो जितने भी उसके राजा रहेंगे, नवाब रहेंगे, सारे के सारे कंपनी के दुश्मन बन जाएंगे। एडमिनिस्ट्रेटिव कॉजेस यदि देखें तो कंपनी ने एक नया सिस्टम लाया। वो सिस्टम कैसे था? इंडिया के इंडिजिनस लोगों का नहीं बना था, रेशियली डिफरेंट लोगों का बना हुआ सिस्टम था। इसके बाद ये सिस्टम प्योर नहीं था, इसमें बहुत ज्यादा करप्शन था। पिछले वीडियो में अपन ने बात की थी कि सिविल सर्वेंट एक एस्पिरेशन थी, सिविल सर्विसेज में सब जाना चाह रहे थे, इसलिए इंडियंस को इन्होंने परमिट नहीं किया था। कब मिला था? 1853 के चार्टर एक्ट से पहली बार इन्हें परमिशन मिली थी ओपन कंपटीशन करने की, यानी कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी। और इंडियंस के लोग का लगातार मानना था कि ब्रिटिशर्स हमारी सोसाइटी में, हमारे धर्म में इंटरफेयर कर रहे हैं और ये कहीं ना कहीं एक हिडन एजेंडा अपनी क्रिश्चियनिटी को हम पर थोपने आए हैं। इन्हीं सब कारणों से सारे के सारे जो इंडियंस थे बहुत ज़्यादा खफा थे ईस्ट इंडिया कंपनी के एम्प्लॉयज से और एक मौका खोज रहे थे कब ये एक वॉर स्टार्ट करें, और ये मौका मिला उन्हें 1857 के रिवॉल्ट में। अब अपन बात करते हैं, सीधा MCQs में आते हैं, जो हमारा तरीका है पढ़ने का। Which was the primary reason for the opposition to religious disability act of 1856, यानी कि इस एक्ट को, रिलीजियस डिसेबिलिटी एक्ट ऑफ 1856 को भारतीय जनता क्यों अपोज कर रही थी? That is a basic question. It granted equal inheritance right to daughters, ये तो बहुत बाद में हुआ है। It weakened the power of Hindu priest, Hindu priest के बारे में इनको कोई मतलब नहीं है। It allowed converts to Christianity to inherit paternal property, यही है। तो रिलीजियस डिसेबिलिटी एक्ट में क्या हुआ था कि इस एक्ट के तहत यदि कोई भी पर्सन क्रिश्चियनिटी को अडॉप्ट करता है, अपने धर्म का परिवर्तन करता है, तो अब इस पर्सन के ऊपर भी अधिकार है कि वो अपनी पेरेंट्स की प्रॉपर्टी को इनहेरिट कर सके। पेरेंट्स की प्रॉपर्टी को इस पर इसका भी जो कन्वर्ट हुआ है उसका भी हक है। अब जब ये लॉ पास हुआ तो आम जनता के ऊपर कैसा परसेप्शन जाएगा कि इंटेंशनली ये किया गया है ताकि लोग क्रिश्चियनिटी की ओर प्रमोट हो, यही एक परसेप्शन जाएगा और ऐसा ही हुआ भी कुछ। तो next question, which factor is the most directly linked to the immediate cause outbreak of the sepoy mutiny of 1857? क्या कारण से वजह से तुरंत रिवॉल्ट हो गया, ट्रिगर पॉइंट क्या था? Disruption of the traditional economic system, ये तो बहुत समय से हो रहा था, एकदम से प्रॉब्लम क्या हुई जिसकी वजह से ये गुस्सा फट पड़ा, ये तो बहुत समय से हो रहा था। रैम्पेंट करप्शन, ये भी बहुत समय से हो रहा था। Expansionist policies and racial discrimination of the British Raj, ये एक रीजन माना जाता है कि 1856 में जब अवध का एनेक्सेशन किया गया तो एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिगर था, लेकिन जो फाइनल ट्रिगर था ये भी नहीं था। इससे लोग बहुत खफा थे 1856 के अवध के तालुकदार्स लोग बहुत ज्यादा खफा थे। बट क्या रीजन बना? वो ये बना, introduction of Enfield rifle and rumours about use of animal fat in the cartridge. तो क्या था, एनफील्ड राइफल थी, उसको जब शूट करना था तो उसमें एक ग्रीस लगी होती थी, उस ग्रीस को दांत से फाड़ के निकालना होता था। माना जाता था ये जो ग्रीस, जो कार्ट्रिज बना हुआ है वो बीफ यानी कि गाय और पिग फैट से बना हुआ है। अब ये एक ऐसा फैक्टर बना जिसमें दोनों के दोनों हिंदू और मुस्लिम ऑपोजिशन में साथ में उतर गए। क्यों? क्योंकि हिंदू के लिए बीफ खाना एकदम खराब बात है, एंटी रिलीजन बात है, और ऐसा ही कुछ मुस्लिम्स के लिए पिग के लिए है। यानी कि एक ऐसा मुद्दा मिल गया जहां पर ना हिंदू टॉलरेट कर सकता है ना मुस्लिम टॉलरेट कर सकता है। इसीलिए ये एक ऐसा ट्रिगर पॉइंट बना जहां पर स्टार्ट हुआ और पूरे के पूरे एक बार स्टार्ट होने के बाद कंट्री भर में ये फैल गया युद्ध, वॉर। तो सबसे पहले ये शुरुआत कहां से हुआ? शुरुआत हुआ मेरठ से, और मेरठ से जल्दी जल्दी फैल के ये दिल्ली चले गया। दिल्ली में जो मुगल के एम्पायर थे बहादुर शाह, इन्हें सबसे पहले इंडिया का एम्पायर डिक्लेयर किया गया और ये एलिगेशन दिया गया कि हम अब इनको ओ करेंगे और जितने भी फॉरेन पावर हैं, जो इंग्लिश कंपनी है, उसे बाहर निकाल कर फेंक देंगे। और उसी के हिसाब से पूरा का पूरा सारे सिपॉयस ने एक आरोह कर दिया, युद्ध कर दिया, एक म्यूटिनी कर दी। इसे ही अठारह सौ सत्तावन का वॉर कहा गया। अब यदि अपन देखें तो क्वेश्चंस दो तरीके के आते हैं, ज्यादा पूछने को है नहीं, कुछ मेजर एक्ट्स हैं जो पूछे जा सकते हैं, बट उसके अलावा ये भी पूछा जाता है what are the major centres of 1857 revolt. तो सेंटर्स के साथ आपको ये भी पता होना चाहिए इंडिया में कौन उनको लीड कर रहा था और ब्रिटिशर्स कौन उन्हें डिफेंड कर रहा था। तो जैसे दिल्ली में जनरल बख्त खान, जनरल बख्त खान जो थे बहादुर शाह के आर्मी पर्सन थे, जो अभी अपन ने देखा बहादुर शाह मुगल एम्परर थे, दिल्ली बेस्ड थे। इनके जो जो आर्मी जो मिलिटेंट हेड थे बख्त खान लीड कर रहे थे। वैसे ही कानपुर में कौन था? नाना साहेब। लखनऊ में कौन था? बेगम हजरत महल। झांसी में अपन जानते हैं लक्ष्मीबाई। और इस तरीके से आपको याद रखना। कुछ और नाम्स हैं इंपॉर्टेंट। बिहार में फॉर एग्जाम्पल आता है कुंवर सिंह, बरेली में खान बहादुर, बागपत में आता है शामल, फैजाबाद में आता है मौलवी अहमदुल्ला। सारे के सारे नाम इंपॉर्टेंट है। All this names that I have took are from NCERT, eleventh twelfth की एनसीईआरटी में है और एट्थ नाइन्थ की एनसीईआरटी में भी, इसलिए सारे के सारे नाम इंपॉर्टेंट है, जरूर याद करिएगा। अब इसके अलावा हालांकि एनसीईआरटी में ये नहीं दे रखा है कि ब्रिटिश गवर्नर कौन था या कमांडर कौन था जब उसके हिसाब से फाइट किया गया, कभी भी पूछा नहीं गया है, but it could be asked, so please just go through this name as well. For example Jhansi Rani Hugh Rose के अगेंस्ट फाइट की थी, बनारस में जो थे जेम्स नील थे उनके अगेंस्ट फाइट किया गया, और कानपुर में व्हीलर कैम्बेल। एक बार नाम देख लीजिए, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है, but just go through it once, exam में कई बार हिट कर जाता है and in most cases you will be able to answer it. पूछा बहुत कम गया है, so it's not too much important. Indian part वाला जरूर ध्यान रख लीजिएगा।
नेक्स्ट नेक्स्ट अब क्या हुआ, जब अठारह का वॉर हुआ तो एक बात साफ हो गई कि इंडियंस बहुत, जहां पर एक पॉइंट पे लग रहा था कि ये जीत लेंगे, बट सूनर और लेटर चीजें बदलने लगी और इंडियंस हार गए। तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम था ना कि जो इंडिया का जो पार्टिसिपेशन था ना वो पूरा नहीं था, यानी कि बहुत सारे सोशल बेसिस ऐसे ब्रिटिशर्स को मिले, जैसे कि जो राजास हैं, बिग जमींदार हो गए, even educated people, princely state के जो राजा थे, ये सब लोगों ने किसे सपोर्ट किया? ब्रिटिशर्स को सपोर्ट किया। इनफैक्ट कुछ मेजर टेरिटरीज ऐसी थी जहां पर बिल्कुल भी वॉर अफेक्ट ही नहीं हुआ, जैसे कि साउथ इंडिया हो गई, जैसे कि आप देखोगे पंजाब के रीजन्स हो गए, जैसे कि बंगाल के रीजन हो गए, यहां पर बिल्कुल ही लिमिटेड इंपैक्ट था। मेजर जो इंपैक्ट था वो कहां पे था? नॉर्थ इंडिया में, जैसे कि वेस्ट यूपी में, जैसे कि दिल्ली के आसपास के रीजन में इंपैक्ट था, और उसके बाद कुछ पॉकेट सेंटर्स थे जो अपन ने देखा है, बट थ्रू आउट द कंट्री इसका इंपैक्ट बिल्कुल भी नहीं था। इसके अलावा ब्रिटिशर्स के पास क्या थे? ज़्यादा रिसोर्सेस थे, टेक्नोलॉजिकली ज़्यादा आगे थे, इसलिए ये आसानी से हरा दिए। और कभी भी आप किसी को हराना चाहते हो तो आपके पास एक एम होना चाहिए, एक आइडियोलॉजी होना चाहिए जिससे आप लोगों को इंस्पायर कर सको, लोगों का कॉन्फिडेंस जीत सको, अपने आप को मोटिवेट कर सको। ये ब्रिटिशर्स के पास थी। क्या थी? अभी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे, आगे के क्वेश्चन में देखेंगे। That question is white man's burden. तो ये प्रिंसिपल था जो ब्रिटिशर्स को मोटिवेट करता था आगे करने के लिए, बट ऐसा कुछ भी इंडियंस के पास नहीं था। इस वजह से क्या हुआ, जहां पर दुविधा आई बिना रिसोर्सेस के ये ग्रुप शैटर हो गया, ना कोई प्रॉपर लीडरशिप कमांड था। बहादुर शाह को जरूर बनाया गया था बट उनका रोल बहुत ही मिनिमम था। एक तरीके से उन्हें जबरदस्ती बुला के गन पॉइंट में बोला कि आप लीड करो। दैट वाज अ सिनेरियो एक तरीके से। आगे बढ़ते हैं। Identify the correct correct statements regarding Government of India Act of 1858। तो क्या हुआ, अठारह का वॉर जब जो बैटल खत्म हुआ तो एक बात समझ में आ गई ब्रिटिशर्स को कि जैसा यदि चल रहा है सिचुएशन वैसे ही मेंटेन करें तो बड़ी दुविधाजनक हो जाएगी सिचुएशन। इसीलिए उन्होंने एक एक्ट पास किया। इस एक्ट में बहुत सारे चेंजेस किए। क्या क्या किए देखते हैं। It transfer the administration of India from East India Company to the British, EIC to British crown को ट्रांसफर हो गया। ये बात बिल्कुल सही है, ये पहला प्रोविजन है। It established a bicameral legislature, ये बिल्कुल गलत है। 1918 के एक्ट में पहली बार दो हाउसेस सेटअप किए गए थे। It created an office of secretary of state for India who was a British cabinet member responsible for Indian affairs, ये भी बिल्कुल सही है। क्या हुआ, इस एक्ट के तहत जो गवर्नर जनरल की पोस्ट थी, जो अठारह के समय अपन ने देखा है कौन होल्ड करते हैं, लॉर्ड कैनिंग होल्ड करते थे, उस पोस्ट को वॉइस रॉय वॉइस रॉय की पोस्ट बना दिया गया और एक और person secretary of state post बना दिया गया। ये क्या करेगा, कैबिनेट, ब्रिटिश के कैबिनेट का मेंबर रहेगा और वो ओवरऑल एडवाइजरी करेगा इनके पूरे इंडियन अफेयर्स को मैनेज करने के लिए। It granted Indians a limited degree for self government. बिल्कुल सेल्फ गवर्नमेंट की बात सबसे पहली बार 1861 में हुई थी। तो answer will be A and 3। तो 1 and 3, A is the answer. Now government of India act of 1858। तो सबसे पहले इस एक्ट में क्या हुआ कि क्वीन ने अपने ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली, ईआईसी का रूल खत्म हो गया, ईस्ट इंडिया कंपनी खत्म हो गई और सारा का सारा रूल अब ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन करेगा। इसके लिए क्वीन विक्टोरिया ने रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली, ठीक है। अब यदि अपन आगे बात करें, क्वीन ने इसके तहत एक प्रोक्लेमेशन किया। इसी प्रोक्लेमेशन को क्या बोला जाता है, नवंबर 1858 का प्रोक्लेमेशन। इस प्रोक्लेमेशन में क्या किया गया, लॉर्ड कैनिंग ने क्या बोला, एक दरबार ऑर्गेनाइज किया इलाहाबाद में। 3 दिल्ली दरबार एक्ट हु-, हुए थे, ये उसकी जगह दरबार एट इलाहाबाद था, इसमें क्वींस प्रोक्लेमेशन था। तो क्वीन ने वही बात बोली, क्वीन ने लोगों को आश्वासन दिया कि जो कोई भी हमारा साथ दिए हो हम उनका साथ देंगे। तो जैसे कि क्या सबसे बड़ा कौन साथ था, प्रिंसली स्टेट्स ने साथ दिया। तो इन्होंने बोला अब हम प्रिंसली स्टेट को और अनेक्स नहीं करेंगे। लोगों को इंडियन से क्या प्रॉब्लम थी कि धर्म में इंटरफेयर कर रहे हैं, तो उन्होंने बोला हम रिलीजन में अब इंटरफेयर नहीं करेंगे। इस तरीके के आश्वासन देने की बात की गई थी ताकि जो कॉलोनी का एडमिनिस्ट्रेशन है वो रिवैम कर दिया जाए। और बाकी अपन ने बात किया ही है, गवर्नर जनरल बन गए वॉइस रॉय, और वॉइस रॉय के अलावा एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को भी मिला गया जिनके पास एक एडवाइजरी बॉडी थी। नेक्स्ट अपन आते हैं which is the most accurate statement about the army amalgamation scheme of 1861। अब हुआ क्या था, जो ईस्ट इंडिया कंपनी है और ब्रिटिश की जो आर्मी है दोनों अलग-अलग यहां पर इंडिया पे सर्व करती थी। अब जब 1858 का जो वॉर हुआ, उसके बाद जो 1858 का, आ, आ, 1857 के वॉर के बाद जो, आ, एक्ट आया, उसमें क्या बोला गया कि सारा सारा ईआईसी का रोल खत्म हो गया, किसको हैंड ओवर कर दिया गया, ये कर दिया जाएगा ब्रिटिश को, ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंदर आ जाएगी। तो इसी वजह से दोनों आर्मी को भी मर्ज कर दिया गया। इसे ही कहा गया है British amalgamation scheme, army amalgamation scheme. तो देखेंगे abolition of independent paramilitary organisation, ऐसा कभी कोई एग्जिस्ट नहीं करता था। It replace the company's European troops with the locally recruited, ये भी बिल्कुल गलत है। इनफैक्ट इंडियन ट्रूप्स को कम कर दिया गया था 1858 के वॉर के बाद, और कुछ रेसेस जैसे कि पंजाबी लोगों ने सपोर्ट किया था, इसके अलावा नेपाली गोरखास ने सपोर्ट किया था, इन सारे लोगों को मार्शियल रेसेस डिक्लेयर किया था और फ्यूचर में ब्रिटिशर्स इन रेसेस को प्रिफर करने लग गई रिक्रूट करने में। It transferred command of all company troops with both European and Indian to the British crown. This is correct. It led to the immediate disbandment of the European, uh, company's regiment. Oh, wait a second. C and D both sound similar. Command of all company troops to the Indian troops को तो ट्रांसफर नहीं कर सकते ना, तो C is wrong.
D is the most appropriate. It led to the immediate disbandment of the company's European regiment. So D would be the answer. यानी कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी के जो ट्रूप्स थे उन्हें डिसबैंड कर दिया गया, अब वो सीधा सीधा क्राउन के अंदर काम करेंगे। अब हुआ क्या था, जैसे ही ये हुआ तो इन्होंने एक वाइट म्यूटिनी कर दी थी। म्यूटिनी मतलब सोल्जर्स लोगों ने क्यों किया, क्योंकि जब ईस्ट इंडिया कंपनी के वर्कर्स इंडिया के मतलब ब्रिटेन के बाहर जाते थे, इंडिया में आते थे, तो उन्हें कुछ एक्स्ट्रा अलाउंस मिलता था, भट्टा, घर से दूर रहने का एक्स्ट्रा चार्ज मिलता था। बट यदि ये ब्रिटिश के अंदर आ गया, क्राउन के अंदर, तो ये जो एक्स्ट्रा अलाउंस मिलना बंद हो गया। इस वजह से इन्होंने भी रिवॉल्ट कर दिया था। ब्रिटिशर्स के सोल्जर जो ईस्ट इंडिया कंपनी में थे वो नहीं चाहते थे ये स्कीम इंप्लीमेंट हो, इसी को बोला जाता है व्हाइट म्यूटिनी। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, इसी स्टेटमेंट की मैं बात करता हूं, which of the following best characterize the central theme of Rudyard Kipling's poem the white man's burden published in 1899। अब ये जंगल बुक वाले हैं रुडियार्ड किपलिंग, इन्होंने एक पोएम लिखी थी द वाइट मैन्स बर्डन। इसमें क्या था, इन्होंने एक नैरेटिव सेट किया। नैरेटिव सेट करने का मतलब क्या था, इन्होंने एक ऐसी धारणा बनाई लोगों के मन में कि हम जो ब्रिटिशर्स हैं वो वाइट रेस हैं, वो सुपीरियर रेस हैं, हमारी जो एग्रीकल्चर है, टेक्नोलॉजी है, साइंस है, हमारा कल्चर है, ओवरऑल सब चीज जो है यूरोपियंस जो है सबसे ज़्यादा एडवांस्ड है। और जितने भी non Europeans, non Aryan races हैं, जैसे कि इंडियंस हो गए, अफ्रीकन्स हो गए, लैटिन हो गए, ये सारे के सारी बैकवर्ड कल्चर हैं, बैकवर्ड क्लासेस हैं। तो इन्होंने कहा कि हम being belonging to a white race, हमारी ड्यूटी है कि हम ये पिछड़े हुए लोगों को आगे बढ़ाएं, और इसे ही इन्होंने कहा व्हाइट मैन्स बर्डन। इस वजह से इन्होंने कोलोनाइजेशन को जस्टिफाई किया। इन्होंने इंडिया में जो कॉलोनीज बनाई गई, जो एक्सप्लॉयटेशन किया गया, उसे जस्टिफाई किया कि ताकि एक बेटर एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम यहाँ पर सेटअप किया जाए। This is a basically meaning of white man's burden, justifying the moral obligation of western powers to civilize and uplift the non-western society. That is the basic meaning of uh, white man's burden. Next अपन जाते हैं rise of nationalism and formation of INC. Who is credited with establishing the nationalist press in India, marked by the publication of Sambad Kaumudi in Bengali and in 19, 1821 and Mirat ul Akbar in Persian in 1822. कौन ये दोनों न्यूज़पेपर हैं, किसने पब्लिश करना स्टार्ट किया? अब देखिए, यदि मैं देखूं दिस आर टिपिकल न्यूज़पेपर्स, तो इनको हो सकता है आपको पता हो, सकता ना पता हो। What I am going to tell you is a trick, कैसे आप आंसर्स को सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर सकते हो क्वेश्चन सही। फॉर एग्जाम्पल यहां पर दिया है बंगाली, मतलब कि ये न्यूज़पेपर संबद कौमुदी बंगाली न्यूज़पेपर था। अब यदि मैं देखूं, नाम देखता हूं, तिलक मुझे पता है पुणे के थे, ठीक है, अपन ने बात भी की है, 1897 में सेडिशन चार्ज लगा था क्योंकि प्लेग कमीशन सेटअप किया गया था और प्लेग के जो ऑफिसर थे उन्हें इन्हीं के स्पीचेस ने की वजह से कुछ लोगों ने मारा था इस ऑफिसर को, रैंड को। अब तो ये तो महाराष्ट्र के हैं, तो ये नॉर्मली बंगाली में नहीं लिखेंगे, ये नहीं हो सकता। सेकंड यदि अपन बात करें राजा राम मोहन रॉय, मुझे पता है ये बंगाल के थे, तो B could be the answer, I just leave it right now. Next है दादा भाई नौरोजी, नौरोजी हैं पारसी, मुझे नहीं पता ये कहाँ से हैं, बट एक चीज है, पारसी मेजर इंडिया में कहाँ पर, वेस्ट इंडिया में सेटल्ड है। वेस्ट इंडिया ने गुजरात महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा है, चांस इनकी भी बहुत कम है। नेक्स्ट अपन आते हैं गोपाल कृष्ण गोखले, अगेन ये कहाँ के हैं, महाराष्ट्र के हैं, तो ये तो बंगाली में नहीं लिखेंगे। तो even though I am not sure, हो सकता है कुछ एग्जाम्पशन एक्सपेक्ट एक्सपेक्ट कर लो कि कुछ एग्जाम्पशन हो, कुछ ऐसा हो सके, तो कोई और भी आंसर हो सकता है, but the most probable answer is Raja Ram Mohan Roy. और इस तरीके से आपको एग्जाम में थोड़ा सा टेढ़ा दिमाग लगा के अटेम्प्ट करने की कोशिश जरूर करनी चाहिए। दैट इज व्हाट आंसर इसका राजा राम मोहन रॉय ही है। ये दोनों न्यूज़पेपर बहुत ज़्यादा फेमस हैं। कल मैंने कुछ न्यूज़पेपर कराया था, उसके बाद दो चार न्यूज़पेपर और आगे भी कराऊंगा, इनको ज़रूर याद रखिएगा। संबद कौमुदी ये किस में था, बंगाली में, और मिरात अल अकबर ये पर्शियन में था। राजा राम मोहन रॉय मल्टी फेसेटेड थे, बहुत ज़्यादा सोशल रिलीजियस रिफॉर्म जब मूवमेंट अपन पढ़ेंगे तो इन्होंने बहुत सारे सोशल रिफॉर्म्स में इंक्लूडिंग सती के लिए बहुत ज़्यादा वॉइस उठाई और कई लैंग्वेजेस में आ, इन्होंने काम किया, इस वजह से आप देखोगे उनका रोल आता है। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करते हैं कुछ, अब देखो माहौल क्या बन रहा है, आपको समझना पड़ेगा कि 1857 का रिवॉल्ट हो गया। अब इंडियंस लोग को समझ में आ चुका है कि ब्रिटिशर्स यहीं रहेंगे, तो ब्रिटिशर्स यहीं रहेंगे तो अब क्या हो रहा है, ये ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट जितनी भी एट्रोसिटीज की जा रही है वो इन एट्रोसिटीज को समझ रहे हैं। और आप देखोगे थोड़े थोड़े छोटे छोटे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बनाएंगे और ये छोटी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन एक बड़ी political organisation Indian National Congress का रूप ले लेगी। तो ये सारे स्टेप्स जो हैं इंडियंस ब्रिटिशर्स की एट्रोसिटीज के एक्सप्लॉयटेशन से अवेयर हो रहे हैं और उसी की तरफ ये किए जा रहे हैं। तो सबसे पहले लिटन एक बहुत ही इनफेमस थे, ये 1876 से 1880 तक गवर्नर जनरल थे। अब इसमें क्या किया इन्होंने, सबसे पहले एक अपन ने ऑलरेडी दे दिया है कि इंडियन सिविल सर्विसेज की एज इन्होंने कितनी कर दी थी, 19 साल कर दी थी, थी अपने टेन्योर में, ये अपन ने पढ़ा है। उसके बाद यहां पर इन्होंने आर्म्स एक्ट पास किया। आर्म्स एक्ट में क्या किया, कोई भी इंडियंस आर्म्स नहीं कैरी कर सकता। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट अपन कल पढ़े थे, इसमें बेसिक प्रोविजन क्या है, जो नॉन इंग्लिश लैंग्वेजेस वाले हैं उनको एक बॉन्ड साइन करना पड़ेगा और यदि सरकार को लगा कि सरकार के अगेंस्ट कर रहे हैं तो उनके पैसा को, मशीनरी को सीज कर लेंगे। और अफगानिस्तान वॉर, ये भी अपन ने देखा है, जबरदस्ती इंडिया को इन्वॉल्व कर लिया था इस वॉर में और इंडियन का पैसा जान जाए जा रही थी। इन सारे एक्शंस की वजह से लॉर्ड लिटन से सब परेशान थे और पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस वाले तो ऑल परेशान थे। इस वजह से ये चाहते थे इन्हें हटाया जाए और इनके अगेंस्ट कंप्लेन फाइल कर रहे थे। यहां से आता है छोटे छोटे ऑर्गेनाइजेशंस का रोल जो अपनी ग्रीवेंसेस को सरकार तक, ब्रिटिशर्स तक पहुंचाते हैं। तो ये मेजर ग्रीवेंसेस डेवलप हो रही हैं। Which statements best captures captures the Ilbert Bill controversy? ये भी एक मेजर कंट्रोवर्सी आई थी 1882 में, लॉर्ड रिपन थे, उनके समय में ये कंट्रोवर्सी आई थी। अब ये कंट्रोवर्सी क्या थी? नॉर्मली क्या किया गया था, इंडियंस लोगों को यूरोपियन जजेस को ट्राई करने की, यूरोपियन लोगों को ट्राई करने की, जज को ट्राई करने की अनुमति नहीं थी। यानी कि किसी भी यूरोपियन को यदि कोर्ट में ले जाया जाए तो इंडियन जज नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ यूरोपियन जज ही उसे डील करे, उसे सजा दे और कोर्ट में डील करे। बट इस बिल के अंदर क्या प्रोविजन था? सबसे पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया कि अब इंडियन भी यूरोपियन को ट्राई कर सकते हैं, कोर्ट में डील, डील कर सकते हैं। बट जैसे ही ये प्रोविजन आया, जितने भी यूरोपियंस हैं लड़ पड़े, उन्होंने बोला कि ये इंडियंस उस काबिल ही नहीं है कल्चरली, सिविलाइजेशनली और एजुकेशनली कि हमें टाई अप करें। यही चीज इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी आया। इसी वजह से बाद में क्या हुआ, रिपन ने इसमें कुछ एक्स्ट्रा कंडीशंस लगा दी और इस एक्ट को अमेंड कर दिया। ठीक है, सो देखते हैं अपन क्या होगा answer. The bill sought to grant Indian जजेस complete independence from British oversight, बिल्कुल गलत। It aim to replace European जजेस with Indian जजेस in all court cases, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। The main controversy arose from the potential for Indian जजेस to try European defendants challenging racial hierarchies in the legal system. The bill's primary focus was on reforming the ICS and did not significantly, ये भी गलत। तो आंसर सी होगा। इंडियन जजेस को ये परमिशन दी गई कि वो यूरोपियन सब्जेक्ट्स को भी डील कर सकते हैं। That is the basic idea. सारे के सारे यूरोपियन सूट पड़े। इस वजह से क्या हुआ, लॉर्ड रिपन को एक्ट को मॉडिफाई करना पड़ा। इन्हें क्या करना पड़ा कि 50% यूरोपियंस भी प्रेजेंट होने चाहिए उस बेंच में, तभी और तभी इंडियंस को परमिट की जाएगी। नेक्स्ट अपन बात कर रहे हैं छोटे मोटे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस बने, that will ultimately lead to the formation of एक बड़ा आईएनसी। तो सबसे पहला यदि अपन देखें, जो पहला माना जाता है बंगा भाषा प्रकाशिका सभा 1836 में बना था। ये कहाँ पे बना था? ये बंगाल में बना था और इसे एसोसिएट्स ऑफ राजा राम मोहन रॉय ने के लोगों ने बनाया था, राजा राम मोहन रॉय के सगे संबंधी ने। जमींदारी एसोसिएशन और लैंड होल्डर सोसाइटी इन 1838, ये क्या करेगा, नाम से ही समझो, जमींदार लोगों का एक ग्रुप था। तो जमींदार लोगों ने क्या किया, एक ग्रुप बनाया और ये सारे लोग चाहते थे कि जमींदार लैंडलॉर्ड्स के इंटरेस्ट बचे रहे, तो ये पिटिशन करते थे। तो अब आप जितने भी लोगों देखो ना, द्वारकानाथ टैगोर, राधाकांत देव, ये सारे लोगों ने मिलकर बनाया। Dwarkanath Tagore is associated with Rabindranath Tagore. ये सारे के सारे बंगाली एकदम हाई क्लास लोग थे जो सोशल रिलीजियस रिफॉर्म में उतरे थे, अपने दायित्व को समझे थे एज एन इंडियन और उतरे थे। राधाकांत देव एक कट्टर व्यक्ति थे जो बिल्कुल ऑर्थोडॉक्स में बिलीव करते थे, बट बिकॉज लैंडलॉर्ड थे तो इनका कहना था कि इनके इंटरेस्ट बचे होने चाहिए। ब्रिटिश इंडियन सोसाइटी को स्टैब्लिश किया था विलियम एडम ने। ये सबसे पहली तीन सोसाइटीज हैं पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन जो बंगाल में सेटअप की गई। इनको पूछा जाता है, एक बार नाम जरूर ध्यान रख लीजिएगा। William Adam Adam British Indian Society, फिर नेक्स्ट आएगा जमींदारी एसोसिएशन और बंगा भाषा, ये दोनों को जरूर ध्यान रखिएगा। तो who founded the East India Association? अभी अपन सारी प्री कांग्रेस ऑर्गेनाइजेशन कर रहे हैं, उसके बाद फिर कांग्रेस की बात करेंगे। तो who founded the East India Association in 1886 in London with the aim of influencing public opinion of the cause of the India's welfare? कौन फॉर्म किया था? तो वो फॉर्म किए थे दादा भाई नौरोजी। इन्होंने लंदन में एक ईस्ट इंडिया एसोसिएशन स्टैब्लिश किया था। Who were the key founding members of Indian Association 1876, considered as the most significant pre-Congress political association? कौन से दो व्यक्ति थे जो सबसे ज्यादा चीफली इन्वॉल्व थे? तो दो पर्सन जो इन्वॉल्व थे वो थे आनंद मोहन बोस और सुरेंद्र नाथ बैनर्जी। तो answer would be C. Okay, so C would be the answer. Next, who founded the Indian League in 1875 to stimulate the nationalism? Indian League किसे फाउंड की थी? सुशील कुमार घोष ने। ध्यान रखिएगा, एक भी ऑर्गेनाइजेशन का जो गोल होगा दूसरे ऑर्गेनाइजेशन से थोड़ा सा डिफर करेगा, बट ओवरऑल सारे ऑर्गेनाइजेशन क्या करेंगे? नेशनलिज्म प्रमोट करना चाहेंगे इंडिया में। सारे के सारे ऑर्गेनाइजेशन पीपल्स इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना चाहेंगे, लोगों के कॉजेस जैसे कि आर्मी के एक्सपेंडिचर को कम करो, इंडिया में सिविल सर्विसेज बढ़ाओ, गन और इस तरीके की रेस्ट्रिक्शन जो ब्रिटिशर्स जो इंडियंस में लगेगी वो ब्रिटिशर्स में भी लगेगी, जो ब्रिटिशर्स में नहीं रहेगी वो इंडियंस में भी नहीं लगेगी। इस तरीके के प्रोविजंस को <coughs> डिमांड में किया गया। सो दैट इज, अब देखिए यदि अपन जो अभी तीनों बात किए इंडियन एसोसिएशन, ये तीनों को ध्यान रखिएगा। 1876 आनंद मोहन बोस, सुरेंद्र नाथ बनर्जी, इंडियन लीग अपन ने बात की शिशिर कुमार घोष, और ईस्ट इंडिया एसोसिएशन अपन ने बात की दादा भाई नौरोजी मेजर। इसके अलावा कुछ मेजर ऑर्गेनाइज, ये सारी बंगाल की थी। अब बंगाल के बाद यदि अपन बात करें तो महाराष्ट्र और मद्रास में भी दो मेजर सेटअप हो गई थी, जैसे पुणे में पुणे सार्वजनिक सभा और बॉम्बे में Bombay Presidency Association. Bombay Presidency Association के कौन कौन मेंबर्स थे? तेलांग, केटी तेलांग, फिरोजे शाह मेहता और बदरुद्दीन त्याबजी, ये मेजर मेंबर्स थे। वहीं पे पुणे के कौन थे? रानाडे सबसे ज्यादा इन्वॉल्व थे, एमजी रानाडे, बस याद रख लो काफी रहेगा। इसके अलावा मद्रास में भी कुछ सेटअप हुए, जैसे फॉर एग्जांपल मद्रास में अपन ने देखा है मद्रास महाजन सभा कब सेटअप हुई? 1884 में सेटअप हुई। कांग्रेस सेटअप हुई थी 1885 में, एक साल पहले 1884 में मद्रास महाजन सभा सेटअप हुई। तो यदि अपन देखें तो यहाँ सुब्रमण्यम अय्यर, अपन ने कल इनको देखा था, हिंदू के फाउंडर हैं। इस तरीके से ये सारे इंपॉर्टेंट नाम है, आनंद चरलू और वृग वृग ठीक है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अपन देखते हैं मेजर कैंपेन्स, क्या मेजर डिमांड्स थी इन सारे ऑर्गेनाइजेशंस की। एक वर्नाकुलर प्रेस एक्ट अपन ने देखा 1878 में इंट्रोड्यूस किया गया था। कल ही अपन ने बात की थी 1882 में लॉर्ड रिपन के टेन्योर में इसे रिपेल कर दिया गया। डिस्क्रिमिनेटरी था, इसीलिए ये सारे ऑर्गेनाइजेशन इसे हेट करते थे। आर्म्स एक्ट भी डिस्क्रिमिनेटरी था। दोनों के दोनों किसके समय? लॉर्ड कैनिंग के समय इंट्रोड्यूस, ये वाला Lord Lytton, sorry Lord Lytton के समय इंट्रोड्यूस किया जाएगा। और plantation labour and inland emigration act, ये भी कुछ लिमिटेशन थी, एक बार जो लेबर चले गए उन्हें प्लांटेशन से बाहर जाने की नहीं परमिशन मिलती, इस तरीके का आ, कुछ एक्ट था जो इंडियंस को डिस्क्रिमिनेट करता था। 1859 में इंट्रोड्यूस किया गया था। 1859 में कौन था? लॉर्ड कैनिंग। ये बेसिक थे and this is the idea. Next अपन बात करते हैं, अपन कांग्रेस फॉर्मेशन की तरफ चल गए हैं। 1885 में कांग्रेस बना था दिसंबर के मंथ में। तो let us start with the question, what was the role of A O Hume in the foundation of the Indian National Congress? A O Hume एक यूरोपियन पर्सन थे जो कि कांग्रेस के इन्वॉल्व फॉर्मेशन में इन्वॉल्व थे। क्या रोल था इनका, यही क्वेश्चन पूछ रहा है। A O Hume serve as the first Congress president, गलत है, वो थे डब्ल्यू सी बैनर्जी, ये फर्स्ट प्रेसिडेंट थे। A O Hume played a key role in shaping the idea of Indian National Congress, ये सही बात है। A O Hume was founder of Gokuldas Tejpal Sanskrit College in Bombay, गलत बात है, इन ये कोई ओरिएंटलिस्ट नहीं थे, इनका कोई भी इससे रिलेशन नहीं था। A O Hume led the December 1885 meeting in the hall of Gokuldas Tejpal Sanskrit, सही बात है, but the most appropriate answer is played a key role, तो B would be the answer. तो ये कौन थे? ये एक रिटायर्ड ब्रिटिश सिविल सर्वेंट थे जिन्होंने ये आइडिया बनाया कि कांग्रेस की जरूरत है इंडिया में, जिससे पॉलिटिकल थॉट्स एक साथ बनाए जा सके। This was a basic idea. इसी के लिए क्योंकि एक यूरोपियन इन्वॉल्व था, एक ऑर्गेनाइजेशन जो इंडिया के पॉलिटिकल इंटरेस्ट को उठाएगा, इसीलिए कांग्रेस बहुत कंट्रोवर्सी में थी। पहली मीटिंग कहाँ पे हुई? बॉम्बे में हुई मीटिंग। ये जो गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज है वहां पर हुई, और डब्ल्यू सी बैनर्जी जो थे इसके फर्स्ट प्रेसिडेंट थे। नेक्स्ट अपन बात करते हैं इसी क्रिटिसिज्म की। How does the safety valve theory suggest regarding the origin on, what does it suggest regarding the origin of Congress? अब सेफ्टी वाल्व थ्योरी क्या होती है? जैसे ये कुकर है, कुकर में क्या होता है, प्रेशर कुकर में एक सेफ्टी वाल्व रहती है। ये सेफ्टी वाल्व का क्या काम रहता है? ये सेफ्टी वाल्व इंश्योर करती है कि प्रेशर ज्यादा ना बिल्डअप हो और ये धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा प्रेशर निकालते जाती है, क्योंकि ज्यादा प्रेशर बिल्डअप हो गया तो ये प्रेशर कुकर फट जाएगा। This is what it has been alleged कि जो उस समय के वाइसरॉय थे डाफरिन, वो जानते थे कि जो कांग्रेस में जो फ्रस्ट्रेशन है, भारतीय लोगों में जो फ्रस्ट्रेशन है वो बढ़ रही है। कांग्रेस के कार्यकर्ता उस समय जो छोटे छोटे अदर ऑर्गेनाइजेशन अपन पढ़े, उनके कार्यकर्ता में फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है, तो हम सेफ्टी वाल्व का काम करते हैं और थोड़ी थोड़ी फ्रस्ट्रेशन उनकी निकालते रहें ताकि ये कभी भी फटे ना। इसी को बोला गया है सेफ्टी वाल्व थ्योरी। ऐसा करने से फायदा क्या होगा कि ये कांग्रेस के फॉर्मेशन में अपन एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बना देते हैं। ये पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन से छोटी मोटी डिमांड पूरी करते रहेंगे लोगों की, और उस बेसिस में क्या होगा, लोग कोई मेजर रेडिकल स्टेप नहीं लेंगे। इसको बोला गया है सेफ्टी वाल्व थ्योरी। तो the Congress originated as a result of a popular uprising against British, गलत। The Congress was established as a response to the demand for a separate electorate, गलत। सेपरेट इलेक्टोरेट तो 1909 के एक्ट में आएगा बाद में। The Congress was planned initiative of Lord Dufferin and A O Hume to channelize discontent among the educated Indians in a peaceful and constituent, constitutional manner. This is what the answer is. C would be the answer. Next, which prominent Indian figure proposed the lightning conductor theory regarding the origin of the Indian national theory? अब देखो, जहां पर एक तरफ था सेफ्टी वाल्व थ्योरी, वहीं पर इसके विरुद्ध आया लाइटनिंग कंडक्शन थ्योरी। तो ये लाइटनिंग कंडक्शन थ्योरी को दिया था गोपाल कृष्ण गोखले जी ने। गोखले जी कहते हैं कि आप क्या हमारा यूज करोगे, मतलब सेफ्टी वाल्व ब्रिटिश कौन होते हैं, हमें हमारा कंटेंट ऐसा डिसकंटेंट जो है थोड़ा थोड़ा निकालने वाला। एक्चुअली यूज तो इंडियंस लोगों ने ब्रिटिशर्स का किया है, क्योंकि यदि इतना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन का गठन किया जाता ब्रिटिश के समय और यदि किसी भी ब्रिटिशर्स का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता तो क्या हुआ था, इस मूवमेंट को जल्दी से सप्रेस कर दिया जाता, और सप्रेस हो जाता तो कांग्रेस एक नया नया ऑर्गेनाइजेशन बना था, उसी समय उसका पतन हो जाता। इसीलिए हम लोग यानी गोपाल कृष्ण गोखले कहते हैं कि we intentionally involve the other party, यानी कि ए ओ ह्यूम और बाकी ब्रिटिशर्स को इन्वॉल्व किया ताकि हम कांग्रेस ग्रो कर सके और ब्रिटिशर्स के सस्पिशन को अपन खत्म कर सके। This is the lightning conductor theory. दोनों की दोनों ऑपोजिट थ्योरी हैं। किसने दिया? गोपाल कृष्ण गोखले ने। तो who was the first woman graduate of the Calcutta University? This question has been asked in all major exams. Uh, बहुत बार पूछा गया है, तो इस क्वेश्चन को एक बार देख लेते हैं। ये कौन है? कादम्बिनी गांगुली। अब कादम्बिनी गांगुली ने 1890 के कांग्रेस सेशन में एक स्पीच दी थी, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब क्या हुआ था, 2020 में इनका सक्सेसफुल, मतलब ईयर्स आप देख लो कैलकुलेट करके कितने हुए, 100 प्लस 3 130 ईयर्स हुए। इस वजह से इनके क्वेश्चन 2020 के आसपास बहुत ज़्यादा पूछ, पूछे गए हैं। That is why Kadambini Ganguly.
तो नेक्स्ट अपन बात करते हैं, पहला सेशन कहाँ हुआ अपन ने देखा बॉम्बे में। बॉम्बे का हेड कौन थे? W C Banerjee. Second session क्या हुआ? सेकेंड सेशन हुआ 1886 में। हर साल कांग्रेस में एक तरीके से शुरुआत के दिनों में ये एक एनुअल मीटिंग जैसे जैसे डॉक्टर्स लोग का कॉन्फ्रेंस होता है वैसे ही एक तरीके से ये कॉन्फ्रेंस था जो हर साल सालाना दिसंबर के महीने में अंत में होता था। इसे एक एनुअल कॉन्फ्रेंस की तरह, मतलब कि साल भर ये कोई भी एक्टिविटी नहीं करते थे, अंत में दिसंबर में जाके एक मीटिंग कर लेते थे। अब ऐसा ही मीटिंग हुआ सेकेंड सेशन 1886 में, कहां पर हुआ? इस बार कोलकाता में हुआ और दादा भाई नौरोजी इसके हेड थे। इसी में सेटअप बात की गई कि प्रोविंशियल कांग्रेस कमेटी को सेटअप किया जाएगा, मतलब जहां पर एक नेशनल कांग्रेस थी, अब हर स्टेट लेवल पर भी इन कमिटीज का सेटअप किया गया है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, अब यहां से अपन बात कर रहे हैं कांग्रेस सेटअप हो गई 1885 से, जो नेक्स्ट 20 साल इन्होंने क्या बात की और क्या काम किया उसके बारे में अपन बात करें तो इस फेज को बोला जाता है मॉडरेट फेज। क्यों बोला जाता है अभी अपन समझेंगे, और उसके बाद के फेज को बोला जाता है एक्सट्रीमिस्ट फेज। सबसे पहले अपन समझते हैं कौन कौन से लीडर्स थे जो इसमें इन्वॉल्व थे। तो W C Banerjee, Dada Bhai Naoroji, Badruddin Tyabji, Pherozeshah Mehta, Gopal Krishna Gokhale, Surendra Nath Banerjee, P Anand Charlu, R C Dutt, Anand Mohan Bose. जितने भी पुराने लीडर्स थे जिन्होंने आपको देखा अर्ली यानी pre INC Indian National Congress की जितने भी ऑर्गेनाइजेशन के लीडर्स थे सारे के सारे इसी आइडियोलॉजी के थे। इस पीरियड में यानी कि 1885 से 1905 में मॉडरेट फेज की विचारधारा कांग्रेस को डोमिनेट करी। क्या होता है मॉडरेट फेज? सिंपल बताऊं, एक क्वेश्चन से देखते हैं। What was a primary approach adopted by the leaders of moderate era in the Indian National Congress? क्या अप्रोच फॉलो कर रहे थे? देखो नाम में ही मॉडरेट है, यानी कोई भी ऑप्शन ऐसा होगा जो बिल्कुल आउट ऑफ द बॉक्स या रेडिकल सॉल्यूशन होगा वो अपन नहीं मानेंगे, ठीक है। तो एग्रेसिव कन्फ्रंटेशन, एग्रेसिव हो गया, बिल्कुल गलत हो गया। Passive resistance through non cooperation, ये भी गलत हो गया। एक तरीके से सही है but not the most appropriate. इसको आप एक तरीके से अभी के लिए रुक सकते हो, बाकी ऑप्शन देखने के बाद कई बार अपने को देखना रहता है। होता क्या है, बहुत सारे क्वेश्चंस में देयर विल बी केसेस जहां पर आपको दो ऑप्शन हो सकता है सही मिले, even in the single correct. उस केस में आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन को टिक करना रहता है। तो हमेशा किसी में भी डाउट है तो you can keep it marked और बाद में सारे सेंटेंस पढ़ने के बाद जो सबसे ज्यादा एक्यूरेट होगा उसे मार्क करना। Public awareness campaigns against the British, okay, so this is also not completely wrong but it's not the best. Utilizing the triple P approach, prayer, petitions and protest to gradually achieve concessions from government, this is the best answer. यदि डी नहीं होता तो पैसिव रेजिस्टेंस हालांकि डायरेक्टली नहीं करते थे बट इनडायरेक्ट फॉर्म में करते थे, तो पैसिव रेजिस्टेंस तो आप गलत कर सकते हो। पब्लिक अवेयरनेस कैंपेन ये आप बात कर सकते हो क्योंकि इन्होंने न्यूज़पेपर लिखना स्टार्ट किया था, आ, लोगों को इन ब्रिटिशर्स की एक जो फीलिंग थी उसको एक्सप्लॉइट जो करते थे उनके बारे में जागरूकता फैलाई थी। तो बी तो गलत है, सी और डी में से कोई ना कोई आंसर हो सकता था, but the best case in this is D, तो डी को जरूर मार्क करिएगा, ठीक है। नाउ नेक्स्ट इज बेसिकली अपन समझते हैं क्या अप्रोच थी। तो जो मॉडरेट फेज थे उन्होंने, उनका क्या कहना था कि ब्रिटिशर्स जो हैं वो बाय डिफॉल्ट अच्छे लोग हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है, ब्रिटिशर्स को बस जो असली कंडीशन है, रियल कंडीशन है इंडियंस की, उन्हें वहां पर जो ब्रिटेन में बैठे हैं उनको अवेयर कराना है। जो उनके ग्राउंड वर्कर्स हैं इंडियंस को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, और ये हम जब ब्रिटिशर्स को पहुंचा देंगे तो ये हमारे साथ काइंड रहेंगे। तो हमें क्या करना है, मीनवाइल हमें इनके साथ पिटीशन फाइल करना है, हमें अलग अलग तरीके से जानकारी देना है ब्रिटिशर्स को कि इंडियंस लोगों का एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है, शोषण हो रहा है। That is a basic idea. और इनका मानना था एक बार ब्रिटिशर्स को हमारी सिचुएशन का पता चल जाए तो क्या होगा, अपने आप ये इंडियंस को सारी की सारी राइट्स दे देंगे। This was the basic ideology of moderates. Next अपन बात करते हैं, अब British committee of Indian National Congress was setup. ये कब सेटअप हुआ था? 1889 में। ये क्या करना चाहते थे, कांग्रेस का एक सेशन लंदन में करना चाहते थे, इसी चक्कर में, ताकि ब्रिटेन में रहने वाले लोगों को पता चले कि क्या प्रॉब्लम है। बट ऐसा हो नहीं पाया क्योंकि अगले साल इलेक्शन था, 1892 में इलेक्शन था, और इसी वजह से माना गया कि प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए यहां पर नहीं हुआ। लगातार इसके लिए दादा भाई नौरोजी काम कर रहे थे। नेक्स्ट है, सबसे बड़ा जो मॉडरेट्स का कंट्रीब्यूशन है वो उन्होंने दिया ड्रेन ऑफ वेल्थ, यानी कि ब्रिटिशर्स जब इंडिया में आए तो क्या कर रहे हैं, उनकी वजह से लगातार पैसा इंडिया से बाहर जा रहा था, इसी को बोला जाता है ड्रेन ऑफ वेल्थ। यानी कि जब ब्रिटिशर्स आए तो उन्होंने क्या बोला, हम एक वाइट मैन्स बर्डन लेके आए हैं, हम आपके माई बाप हैं। This were the words of Britishers, और हम हमेशा आपका भला चाहेंगे। और ये एक मोरल की तरह लोगों के ऊपर नैरेटिव सेटअप किया गया था। बट हुआ क्या, जब आप इस तरीके की बातों का खंडन करते हो, जब आप तथ्य दिखाते हो लोगों को कि आप हमारे कोई माई बाप नहीं हो, बट आप हमारे से लगातार पैसा लूट रहे हो, तो जो उनका फाउंडेशन है वो हिल जाता है, लोगों को उन पर विश्वास खत्म हो जाता है। तो मॉडरेट फेस का सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन क्या था कि ये जो उनकी ड्रेन ऑफ इकोनॉमी थी, ड्रेन ऑफ वेल्थ था, उसके बारे में लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचाए। तो क्या है, देखते हैं, कुछ बुक्स लिखी गई हैं, कौन लिखा है ये क्वेश्चन है। तो poverty and un British rule in India ये किसने लिखा है, economic history of India, essays on Indian economy. तो poverty and British rule of India को लिखा है दादा भाई नौरोजी ने। नेक्स्ट यदि अपन बात करें इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया को लिखा है आरसी दत्त ने। And finally essay on Indian economy को लिखा है एम जी रानाडे। तो the answer would be D, D is the answer.
दादा भाई नौरोजी, आरसी दत्त, इन्होंने सारे के सारे लोगों ने ड्रेन ऑफ वेल्थ से। अब ड्रेन ऑफ वेल्थ कैसे, इंडिया से यूके पैसा कैसे गया, ये यदि आप समझोगे तो इसको क्या, इसी को कहा गया है ड्रेन ऑफ वेल्थ। जैसे कि यदि आप कोई भी यूके से इंसान इंडिया में पैसा लगाता है, रेलवेज में लगाता है, तो उसे एक अश्योर्ड इन्वेस्टमेंट मिलता है, अश्योर्ड रिटर्न मिलता है, इतना परसेंट आपको मिलेगा ही। यदि आप इंडिया से देखोगे तो इंडिया से जो भी सामान जा रहा था यूके, उसमें बहुत हाई टैक्स था, 100% ड्यूटी, 200%, 1000% ड्यूटी थी। वहीं यूके से सारा सामान फ्री में आने लग गया। जो भी वर्कर्स थे, सैलरी यहाँ पे जो वर्कर्स थे, जो ब्रिटिश के वर्कर्स थे, जो उनके एडमिनिस्ट्रेशन को मैनेज करने आए थे, उनकी सैलरी भी इंडियंस लोग ही पे कर रहे थे। इस तरीके से एक बल्क ऑफ पैसा इंडिया से यूके जा रहा था, उसी को बोला जाता है ड्रेन ऑफ वेल्थ। तो एमजी रानाडे की essay on Indian economies, RC Dutt की इकोनॉमिक हिस्ट्री इन इंडिया और नौरोजी की poverty and un British rule in India. Very important, सारी की तीनों की तीनों बुक के नाम जरूर याद रखिएगा। Next, when was the demand for Swaraj first officially raised by the Indian National Congress? सबसे पहली बार कांग्रेस में कब रेज की गई थी? तो बनारस सेशन 1905 में जब हेल्ड हुआ था, सबसे पहली बार यहां पर आ, रेज की गई थी। ये सेशन में जो हेड थे चेयरपर्सन, उनका नाम था गोपाल कृष्ण गोखले। पहली बार डिमांड उठाई गई थी और ऑफिशियली कांग्रेस ने इस डिमांड को 1906 में कैलकाटा सेशन में प्लेस किया था, जिसमें दादा भाई नौरोजी थे। उन्होंने स्वराज की डिमांड करी। स्वराज इन लोगों के लिए क्या था? बेसिकली एक टाइप ऑफ, ऐसा नहीं कि स्वराज मतलब कि खुद का राज, इंडिपेंडेंस की बात नहीं कर रहे, लिमिटेड सेल्फ गवर्नमेंट, इतना ही था इनके लिए, दैट इज इट. मतलब कि जैसे कि कॉलोनीज में आप थोड़ी सी फ्रीडम दे दो, that was a basic meaning of Swaraj for these moderate phase. Next अपन बात करते हैं अब 1905 के बाद यहां से लेकर आप देखोगे 1907 पर्टिकुलरली यहां पर एक्सट्रीमिस्ट फेज का स्टार्ट हो गया। यहां पर बहुत ही तेजी से आइडियोलॉजी में परिवर्तन आया। क्यों आता है? क्योंकि 1905 में पार्टीशन ऑफ बंगाल अनाउंस होता है, जिसके बारे में अपन पढ़ेंगे। तो इनकी आइडियोलॉजी को समझते हैं, इनके काम करने को समझते हैं। What characterize the extremist ideology during the national movement in India? Extremist मतलब कि आप इनको कंपेयर करो मॉडरेट, मॉडरेट मतलब हर चीज को टोन डाउन वर्जन, एक्सट्रीम मतलब हर चीज को उग्रवादिता से डील करना। Faith in British benevolence and cooperation with the colonial, ये तो मॉडरेट्स हैं भैया, देखा है अपन ने, इनको ब्रिटिशर्स की आइडियोलॉजी में विश्वास था। Advocacy for non political means to achieve national goals, not always necessary. The clear declaration that Swaraj was the ultimate objective, self rule, ये भी सही है। A reliance on indirect political action, ये तो बिल्कुल गलत है। तो C is the most appropriate in case. और ज्यादा यदि बात करें तो इनको और क्लियर गोल्स में यदि बात करें तो ये एक्सट्रीमिस्ट मेथड जैसे कि बॉयकॉट, जैसे कि स्वदेशी मेथड, इस तरीके से ब्रिटिशर्स के बॉयकॉट में बिलीव करते थे, एक पैसिव रेजिस्टेंस इंपोज करना चाहते थे। That is a basic idea. So they had no faith in the Britishers, but they wanted Swaraj, and Swaraj could be obtained only through direct political action. Political action यानी कि हमें खुद स्ट्रीट्स में उतरना पड़ेगा, हमें लोगों को इन्वॉल्व करना पड़ेगा, हमें पॉलिटिकल मासेस को अवेयर करना पड़ेगा ब्रिटिशर्स के एक्शन के अगेंस्ट। यही है, they have deep faith in the capacity of the masses. This is the basic idea. लोगों की शक्ति में विश्वास, जो गांधीयन एरा था, गांधी जी के जो प्रिंसिपल्स थे, एक प्रिकसर देखा गया, बट इनमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी जो अपन नेक्स्ट क्लास में कर पाएंगे मोस्ट प्रोबेबली। नाउ नेक्स्ट अपन बात करते हैं during which period did Lord Curzon serve as the governor general of India. तो लॉर्ड कर्जन ने क्या किया था? पार्टीशन ऑफ बंगाल अनाउंस किया था। तो पार्टीशन ऑफ बंगाल कब हुआ था? अनाउंस हुआ था 1905 में। तो ये 1905 के आसपास रहेंगे। एग्जैक्ट ईयर्स याद नहीं होने चाहिए, जरूरत नहीं है, बट कुछ के याद भी कर लो। तो ये इंपॉर्टेंट है। तो 1899 से 1905 तक ये कर्जन थे। अब कर्जन क्या माना जाता है? जैसे अपन ने बात किया था, लिटन की बात की थी, याद है आपको? लिटन क्या थे? बहुत सारे एक्शन लेते थे। वन, इन्हों, इनकी वजह से क्या था, आर्म्स एक्ट में प्रॉब्लम थी। उसके बाद यहाँ पर इन्होंने सेकेंड अफगानिस्तान वॉर में प्रॉब्लम्स कॉज की थी। इन सारी वजह से लिटन को बहुत हेट करते थे लोग। ऐसा ही कुछ हाल कर्जन का भी था। कर्जन से के जो एक्ट थे बहुत ही रिग्रेसिव थे और ये इंडिया के हित में बिल्कुल नहीं थे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल इन्होंने एक दिल्ली दरबार का आयोजन किया 1903 में। उस समय इंडिया एक्सट्रीम फेमाइन से गुजर रही थी, लाखों लोग मर रहे हैं और ये यहाँ पार्टी कर रहे हैं, बड़ी सी आ, होस्टिंग कर रहे हैं। क्या मतलब? ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, मतलब कि कोई भी चार्ज पर इंडियंस को यदि कोई आ, ऐसे कोई भी एक्ट, जैसे आज की डेट में आरटीआई है, बिल्कुल आरटीआई एक्ट का उल्टा, हालांकि अभी भी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है, जहां किसी भी गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स को लीक करना या उनके पोजीशन के लिए आपको सजा मिल जाएगी। Again anti Indian act. Indian university act, university act में क्या बोला गया? यूनिवर्सिटी के रेगुलेशन को टाइट कर दिया गया। क्या हो रहा था यूनिवर्सिटी में? कैसे लोग आ रहे थे? पढ़े लिखे लोग आ रहे थे, इंटेलेक्चुअल लोग। इंटेलेक्चुअल लोगों को समझ में आ रहा था कि ब्रिटिश हमें एक्सप्लॉइट कर रहा है, तो इनके बारे में इन यूनिवर्सिटीज में पॉलिटिकल बहुत सारे ग्रुप्स बनने लगे। तो इन्होंने यूनिवर्सिटी एक्ट ला दिया ताकि इन सारे लोगों को कर्टेल करें। तो नंबर ऑफ जो पीएचडी होल्डर्स हैं उनको कम कर दिया, जो जिस तरीके से स्प्रेड किया जा सकता है, सारी रेस्ट्रिक्शंस, हर चीज में सेंट्रल लेवल की परमिशन चाहिए ब्रिटिश की, इस तरीके से टाइट कर दिया। नेक्स्ट आया पार्टीशन ऑफ बंगाल, वो तो अभी अपन डेप्थ में पढ़ेंगे ही। तो ये सारे कारणों की वजह से कर्जन बहुत हेटेड बंदे थे। नेक्स्ट अपन बात करते हैं what does the term Lal Bal Pal refers in the context of the Indian national movement. तो ये तीन एक्सट्रीमिस्ट लीडर थे, उन वो हैं ये लाल बाल पाल। तो अ सोशियो इकोनॉमिक रिफॉर्म बिल्कुल गलत। A coalition of leaders representing Maharashtra, Punjab and Bengal, this is maybe. An alliance between moderate and extremist, गलत। A prominent extremist leader in Maharashtra, Bengal and तो D is the most accurate. तो कई बार पढ़ने में बी भी आप मार्क कर सकते हो, तो एग्जाम में जरूर पूरा पढ़ के ही करिएगा। कॉलिजन वर्ड यहाँ पर गलत है, D is the most appropriate answer. तीन मेजर लीडर्स थे, लाल बाल पाल महाराष्ट्र में, बाल गंगाधर तिलक बंगाल में बिपिन चंद्र पाल और अरबिंदो घोष, एंड पंजाब में लाला लाजपत राय। यही तीनों जन की जोड़ी को जो एक्सट्रीमिस्ट मूवमेंट को लीड किए उन्हें कहा गया है लाल बाल पाल। इसके बाद अपन बात करते हैं who first suggested the method of boycotting the foreign goods during the extremist period. तो एक्सट्रीमिस्ट की अप्रोच क्या थी? बिल्कुल मॉडरेट के उल्टा, ये सारे के सारे फॉरेन गुड को बॉयकॉट करें। अब बॉयकॉट कर रहे हो तो इसके बदले क्या गुड्स लाओगे? स्वदेशी गुड्स लाओगे। और जितने भी फॉर्म्स ऑफ रेजिस्टेंस हैं जैसे कि मास रेजिस्टेंस जैसे चीजों को इन्वॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन ये है, बॉयकॉट को सबसे पहली बार किसने सजेस्ट किया? तो the answer is Krishna Kumar Mitra. सबसे पहली बार इन्होंने सजेस्ट किया था और इन्हीं सजेशन, इसी सजेशन को जो कांग्रेस की कमेटी है उसने अडॉप्ट कर लिया था। First suggested by Krishna Kumar in 1905। तो थोड़ा सा डिफरेंस समझ लेते हैं जल्दी से अपन, क्या डिफरेंस है तरीकों में एक्सट्रीमिस्ट का और मॉडरेट्स का। तो एक्सट्रीमिस्ट क्या करते थे, देखा है अपन ने कि इन्हें बिल्कुल भी ब्रिटिशर्स के ऊपर विश्वास नहीं था। वहीं स्वराज मानते थे कि ब्रिटिशर्स हमारे भले के लिए काम करेंगे, तो हम यदि इन तीनों यानी प्रेयर, पिटिशन और प्रोटेस्ट करके ब्रिटिशर्स को हमारी इंफॉर्मेशन पहुंचाएंगे कि हम क्या सफर कर रहे हैं, तो ब्रिटिशर्स हमारे हित में फैसला लेंगे। वहीं एक्सट्रीमिस्ट, हमें सेल्फ सैक्रिफाइस करना पड़ेगा, सेल्फ खुद पर निर्भर होकर ब्रिटिश के अगेंस्ट विरोध करना पड़ेगा, उसी से हमें एक स्वराज स्टैब्लिश होगा। यानी कि इनका जो स्वराज था वो अलग अलग देखेंगे अपन, थोड़ा सा डिफरेंस मीनिंग होती है। स्वराज कुछ लोगों के लिए कंप्लीट फ्रीडम था और कुछ लोगों के लिए even in the extremist partial freedom like under the British, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड उस समय था, उस तरीके के सिस्टम में था। तो this is a basic idea. तो अब एक्सट्रीमिस्ट यदि अपन देखते हैं, बट इनके भी कुछ प्रॉब्लम्स थी। एक्सट्रीमिस्ट की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि इन्होंने बहुत ज़्यादा ऑर्थोडॉक्स रिफॉर्म्स को, ऑर्थोडॉक्सिटी को चूज किया। जैसे कि कुछ लोग लाला लाजपत राय हो गए, ये लोग क्या किए, हिंदू नेशन को प्रेफर करने लग गए। अब हिंदू नेशन को प्रेफर करोगे तो क्या मुस्लिम कम्युनिटी आपके साथ यूनाइट करेगी? नहीं करेगी। सिमिलरली तिलक जी ये गणपति फेस्टिवल को अकेले प्रमोट करते थे, इन्होंने ही सबसे ज़्यादा गणपति फेस्टिवल महाराष्ट्र में पॉपुलराइज किया। एंटी काउ किलिंग को प्रमोट कर रहे हैं, यानी कि कहीं ना कहीं एक्सट्रीमिस्ट थे वो एक कम्युनल टोन लेने लग गए, जिसकी वजह से अंदरूनी विभाजन होने लग गया, मुस्लिम इनसे हटते गए, और ये बहुत एविडेंट होने लग गया जब 1905 के बाद अपन देखेंगे।
नेक्स्ट देखते हैं, which event in 1905 served as an immediate cause for the initiation of the Swadeshi movement. Swadeshi movement किस वजह से स्टार्ट हुआ? तो ये उन्नीस सौ पाँच छः में तब स्टार्ट हुआ। क्यों? क्योंकि आ, कौन से थे? लॉर्ड कर्जन, इन्होंने बंगाल का विभाजन अनाउंस कर दिया। तो Lord Curzon decision to partition Bengal in 1905, this is the basic act. तो with this we have completed another topic. इसके बाद बहुत जल्दी जल्दी खत्म हो जाएगा, बहुत ही जल्दी अपन 1948 तक पहुंच जाएंगे दो या तीन दिन में। और उसके बाद फिर कुछ मेजर हिस्ट्री के अपन मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट कराऊंगा, जैसे कुछ गवर्नर जनरल हैं उनके बारे में मैं आपको कराऊंगा कुछ इंपॉर्टेंट, कुछ इंपॉर्टेंट एक्ट्स अपन ने नहीं किया तो सारे एक्ट्स को एक साथ मैं करा दूंगा। इंपॉर्टेंट प्रोविजन चार पांच सारे प्रोविजंस एक्ट्स के पता होने चाहिए जिससे क्वेश्चंस आ सकते हैं। और इस तरीके से अपन एक इस वीक में फॉर श्योर हिस्ट्री ख़त्म कर देंगे। आ, एक और बात है कि यदि आप लोग चाहते हैं कि मैं लाइव क्लास इनिशिएट करूं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, हम लोग एक ग्रुप बना के, एक व्हाट्सएप का ग्रुप बना के कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। एंड यदि आपको कोई भी अदर फॉर्म की हेल्प चाहिए, जैसे do you want me to share the PPT जिससे मैं पढ़ाता हूँ, या कोई और भी हेल्प है, कोई पर्टिकुलर टॉपिक्स चाहते हैं, तो मैं उसमें भी हेल्प कर सकता हूँ। तो till then, thank you and have a great day.